ओम शांति। Aaj ki Murli Saar Kavita 11 सितंबर 2022। आप डायरेक्ट मात पिता की प्यारी प्यारी रचना वही हो, परमात्म रचना कल्प वृक्ष की जड़ें भी हो और तना भी हो। ब्राह्मण रूप में वृक्ष की जड़ में और देव रूप में वृक्ष के तना, सभी धर्म वालों को निकालने वाले आप वही हो तना। सेवा उसे कहा जाता जिसमें समाई स्व सबकी सेवा, औरों की तो सेवा करें पर अलबेले ना करें स्व की सेवा, अलबेले हो ना करें स्व की सेवा। बाबा कहते उसको वास्तव में कभी नहीं कहें यथार्थ सेवा। निर्माण करते निर्माण स्थिति की जब कमी हो जाती है तो, निर्माण करते निर्माण स्थिति की जब कमी हो जाती है तो, निर्माण का कार्य जितना सफल करने चाहते सफल नहीं हो। शुभ भावना शुभ कामना का बीज है निमित्त निर्माण भाव। फरिश्ता का अर्थ ही है इसका, किसी से ना हो कोई भी लगाव। फरिश्ता का अर्थ ही है जिसका, किसी से ना हो कोई लगाव। पुरानी दुनिया पुराने संस्कार, पुरानी देह के प्रति कहीं कोई भी ना तो आकर्षण हो और हो कोई भी रिश्ता नहीं। फरिश्ता अर्थात मुक्त फरिश्ता, सो जीवन मुक्त देवता बनेगा। फरिश्ता वो अव्यक्त फरिश्ता, ब्रह्मा बाप से प्यार करेगा, ब्रह्मा बाप से प्यार करेगा। प्यार का अर्थ समान बनना, सबके मुंह से यही निकलता कि हाँ ये तो है नंबर वन, दिल से है दुआ ही निकलता। दुआओं का सर्टिफिकेट मिले, नंबर वन इसको कहेंगे। कम से कम जब 95% से सर्टिफिकेट मिलना चाहिए, सर्टिफिकेट मिलना चाहिए। 95% दिल से दुआएं दे, 90%, 95% संतुष्ट नंबर मिले। यथार्थ व सच्चा योगी जो प्यारे बाबा उनको कहते। अपनी बुद्धि एक सेकंड में जहाँ लगाने चाहे लगा ले, अपनी बुद्धि एक सेकंड में जहाँ लगाने चाहे वहाँ लगा ले। परिस्थिति हलचल परिस्थिति हलचल की हो या वायुमंडल भी तमोगुणी हो, माया अपना बनाने का प्रबल प्रयत्न चाहे कर रही हो, प्रबल प्रयत्न चाहे कर रही हो, फिर भी सेकंड में याद की शक्ति से मन एकाग्र कर लो, फिर भी सेकंड में याद की शक्ति से मन एकाग्र कर लो। विघ्न प्रूफ वही रह सकते हैं, हर कर्म योग व योग युक्त हो। अटेंशन रखने वाली आत्मा किसी के वश में कभी भी ना हो। अटेंशन रखने वाली आत्मा किसी के वश कभी भी ना हो। विघ्न प्रूफ वही रह सकते हैं, हर कर्म में योग व युक्ति युक्त हो। अटेंशन रखने वाली आत्मा किसी के वश में कभी भी ना हो, किसी के वश में कभी भी ना हो। आपका दिन शुभ हो। ओम शांति, ओम शांति।